तो दोस्तों कहानी शुरू होती है हमारी मूवी के हीरो के साथ, जो कि एक बादशाह होता है, जिसका नाम विलेड होता है। ये अपने रूटीन चेक के लिए जंगल की ओर अपने लोगों के साथ जाता है, जहाँ पर उसे अपने दुश्मन मुल्क के किसी सिपाही का हेलमेट मिलता है। इसको देख के इसको लगता है कि दुश्मन मुल्क के लोग इसके मुल्क में घुस आए हैं। वो समझ जाता है कि यह हेलमेट किसी जासूस का है और दुश्मन मुल्क कोई प्लान बना रहा है हमारे मुल्क पर हमला करने के लिए। और इसको शक होता है कि दुश्मन मुल्क के जासूस हमारे ही मुल्क में जो सबसे ऊँचा पहाड़ है वहाँ छुपे होंगे। तो ब्लेड और उसके साथी सोचते हैं कि हमें अभी उस पहाड़ी पर जाना चाहिए ताकि उसका जो भी मैसेज होगा वो उसके बादशाह तक ना पहुँच पाए। कुछ ही देर बाद ब्लेड और उसके साथी उस पहाड़ी के अंदर जाते हैं ताकि दुश्मन को ढूंढ कर मारा जा सके, लेकिन वहाँ पर एक वम्पायर इन सब पर अटैक कर देता है। ये सब वम्पायर से लड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वम्पायर काफी तेजी से इन सबको कुचल देता है। ब्लेड के साथी यहाँ पर मारे जाते हैं, लेकिन इसकी किस्मत अच्छी होती है कि वह वम्पायर से बचते बचते थोड़ा सा पीछे चला जाता है, यानी ये अब धूप में आ जाता है और वम्पायर धूप में नहीं आ सकता, इसलिए ब्लेड की जान बच जाती है और ब्लेड वहाँ से निकल जाता है और वापस अपने महल आ जाता है। वापस पहुँचते ही ब्लेड किंगडम के पादरी यानी प्रीस्ट से मिलता है और वम्पायर के बारे में पूछता है, वह वम्पायर कौन था, क्या था, आज तक मैंने पहले ऐसी कोई चीज़ नहीं देखी। प्रीस्ट बताता है कि उस पहाड़ में एक मॉन्स्टर रहता है, एक शैतान रहता है जो खून का प्यासा है और तुम्हारे साथियों को उसी ने मारा है। और प्रीस्ट उसे यह भी बताता है कि वह मॉन्स्टर पहले इंसान हुआ करता था, लेकिन शैतान की बातों में आकर इंसान से एक मॉन्स्टर बन गया, यानी कि वैम्पायर बन गया, और वह सालों से उसी गुफा में कैद है और आगे भी उसी गुफा में कैद रहेगा उस वक्त तक जब तक वह अपनी बातों में फंसा कर वो ताकत किसी और को ना दे दे और अगले आने वाले इंसान को वैम्पायर ना बना दे। लेकिन आज तक उसको ऐसा कोई भी इंसान नहीं मिला। सारी बातें सुनने के बाद ब्लेड प्रीस्ट से कहता है कि ये सारी बातें तुम्हें किसी और को नहीं बतानी है, इसे सीक्रेट रखना है, क्योंकि इसके बारे में अगर लोगों को पता चल गया तो वो लोग डरने लगेंगे। कुछ वक्त गुजरने के बाद ब्लेड और उसके साथी महल में खाना खा रहे होते हैं और उसी वक्त दुश्मन मुल्क का एक सिपाही उनके महल में आ जाता है। जहाँ से ये दुश्मन सिपाही आता है उस मुल्क का नाम टर्की होता है। ये मुल्क उस वक्त बहुत पावरफुल होता है। ये मुल्क उन छोटे मुल्कों से हर साल कुछ ना कुछ अमाउंट कलेक्ट किया करता है, जिसके बदले में टर्की इन पर हमला नहीं करता। और इन सब छोटे मुल्कों को, जिसमें ब्लेड का भी मुल्क शामिल है, इनको तुर्की को हर साल बहुत सारा पैसा देना पड़ता है ताकि तुर्की जैसी बड़ी फौज इन पर हमला ना करे। ब्लेड ना चाहते हुए भी इन्हें बहुत सारा सोने और चांदी के सिक्के दे देता है। सिपाही सोने के सिक्के ले लेता है, लेकिन इसके अलावा एक और डिमांड करता है, जो कि यह होती है कि हमें सोने के सिक्के के अलावा एक हज़ार यंग लड़के भी चाहिए जिनको हम अपनी फ़ौज का हिस्सा बनाएँगे। ब्लेड कहता है कि हम अपने लोगों को तुम्हें नहीं दे सकते, यह परंपरा पहले हुआ करती थी जो कि अब ख़त्म हो गई है। अपने सिक्के लो और यहाँ से चले जाओ। इसके अलावा मैं तुम्हारे बादशाह से खुद जाके बात करूँगा। इसके बाद ब्लेड तुर्की के बादशाह से जाकर मिलता है, जिसका नाम मेहमद है। यहाँ पर दोनों बात कर रहे होते हैं, लेकिन मेहमद इसकी बात नहीं मानता और कहता है मुझे एक हज़ार लड़के हर हाल में चाहिए, जिसमें तुम्हारे बेटे के नाम भी शामिल है। इस सारी बात पे ब्लेड काफ़ी सोचता है और काफ़ी गुस्से में आ जाता है। इस।
इस गुस्से में ब्लेड अपनी तलवार से तुर्की के कुछ सिपाहियों को मौत के घाट उतार देता है। ये सब वो सिपाही होते हैं जो ब्लेड के बेटे को लेने आए होते हैं, लेकिन ब्लेड नहीं चाहता कि उसका बेटा उससे दूर जाए। ब्लेड का एक साथी आगे आता है और ब्लेड से कहता है, ये तुमने क्या किया? तुमने मोहम्मद के सिपाहियों को मार डाला। मोहम्मद इसका बदला लेने ज़रूर आएगा और हमारे मुल्क पर हमला करेगा और हम सबको मार देगा। लेकिन ब्लेड कहता है कि वह इसका कोई ना कोई हल निकाल लेगा। इसके बाद वह अपने घोड़े पर बैठकर उसी वम्पायर वाले पहाड़ पर जाता है। ब्लेड पहाड़ के अंदर जाकर वम्पायर से मिलता है और उससे मदद मांगता है, क्योंकि ब्लेड अपने मुल्क को बचाना चाहता है और अपने साथियों को भी बचाना चाहता है। वो उस वम्पायर से मदद मांगता है और दूसरी तरफ उस वम्पायर को भी ऐसे बंदे की तलाश होती है जो बहादुर हो, पावरफुल हो, जिसे वो अपनी पावर दे सके और दोबारा से वह एक नॉर्मल इंसान बन सके। यहाँ पर दोनों को एक दूसरे की जरूरत होती है। वम्पायर खुद को काट कर कुछ खून एक बर्तन में रखता है और ब्लेड से कहता है कि ये खून तुम पी लो, ये खून पीते ही मेरी सारी पावर तुम्हारे अंदर आ जाएगी और तुम इतने ताकतवर बन जाओगे कि तुम अपने दुश्मन की बड़ी से बड़ी फौज को हरा भी हरा सकते हो। तुम्हारे सामने कितने भी सोल्जर हों, तुम उन सबको आसानी से हरा सकते हो। वम्पायर इसके साथ एक डील भी करता है। वो उसे सब कुछ बताता है कि वम्पायर बनने के अगले तीन दिनों में तुमने अगर किसी का खून नहीं पिया तो तुम चौथे दिन वापस इंसान बन जाओगे, लेकिन अगर तुमने इन तीन दिनों में किसी का भी खून पिया तो तुम हमेशा के लिए वम्पायर बन जाओगे और मैं यहाँ से हमेशा के लिए आज़ाद हो जाऊँगा। ब्लेड वम्पायर की इस डील को भी मान लेता है और खून पी लेता है और खून पीते ही वह वम्पायर बन जाता है और वहीं पर बेहोश हो जाता है। ब्लेड को जंगल में होश आता है और वो देखता है कि उसके अंदर बहुत सारी पावर आ चुकी है। वह बहुत तेज भागने लगता है। बहुत सी चंगादड़ यानी बैट्स उसके साथ देने लगती हैं और इनकी, इसकी मदद से वो किसी को भी बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। इसके बाद ब्लेड अपने महल में वापस आ जाता है और उतनी ही देर में तुर्की के बहुत सारे सोल्जर इसके महल पर हमला कर देते हैं। इन सब से लड़ने के लिए ब्लेड अपने महल से अकेला ही निकलता है और उन सबसे लड़ने लगता है। तुर्की के कई हजार सैनिक होते हैं, लेकिन ब्लेड एक एक करके सबको मार देता है क्योंकि उसके पास अब वम्पायर की पावर आ चुकी होती है, जो कि सबसे बड़ी से बड़ी सेना को भी खत्म कर सकती है। थोड़ी ही देर में ब्लेड अपने महल।